तो क्या दोस्तों आपके फ़ोन में net on करके भी नेट नहीं चल पा रहा है? हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है UK Wala Bhaie YouTube चैनल पे। तो दोस्तों मेरा नाम है भरत अधिकारी, आ गया हूँ फिर से एक न्यू टेक्निकल वीडियो लेके। तो फ्रेंड आज की इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कि अगर आपके फ़ोन में net on Karne par bhi नेट नहीं चलता, एक दो तीन या एक दिन भी नेट नहीं चल पाता, यानी कि दो तीन घंटे के बाद दोस्तों या फिर एक दिन लग जाता है लेकिन नेट ही नहीं चलता, तो दोस्तों कैसे हम इसे ठीक करें हमारे फ़ोन में जो रेगुलर नेट चलते रहे। तो दोस्तों पहले तो आपको बता दूं मैं, आपके फ़ोन में कोई भी सेटिंग डिफ़ॉल्ट होने पर नेट नहीं चल पाता और वो सेटिंग क्या है वो आपको मैं आगे वीडियो में बताऊंगा। लेकिन उससे पहले बता दूं, कभी-कभी फ्रेंड जो है नेटवर्क प्रॉब्लम भी रहती है। इसका मतलब ये नहीं कि हमारे फ़ोन में डेली नेट चले, कभी जो है नेटवर्क प्रॉब्लम रहने की वजह से भी दोस्तों हमारे फ़ोन में नेट नहीं चलता। लेकिन फिर भी दोस्तों आप लोग को मैं एक खुफिया सेटिंग बताऊँगा आपके फ़ोन में, जिससे कि दोस्तों आप ये देख लेना कि आपके फ़ोन में कोई डिफ़ॉल्ट तो नहीं हुआ है जिसकी वजह से आपके फ़ोन में नेट चलना बंद हो गया है, या फिर दोस्तों आपके फ़ोन में नेट ही नहीं चल पा रहा है। अगर आप उन सेटिंग को करते हैं अपने फ़ोन में, यहाँ पे आपको मैं तीन सेटिंग बताऊंगा, वो सेटिंग करने के बाद आपके फ़ोन में नेट चलना स्टार्ट हो जाएगा। अगर वो सेटिंग करने के बाद भी फ़ोन में आपके नेट नहीं चलता तो ये समझ लेना फ्रेंड कि कोई नेटवर्क प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आपके फ़ोन में नेट नहीं चल पा रहा। तो ज़्यादा टाइम नहीं तो वीडियो को सीधे स्टार्ट करते हैं और आगे आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि इसी प्रकार के टेक्निकल वीडियो आपके लिए मैं लाता रहूं।
To Dosto सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जो है अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग पे चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आप स्क्रॉल डाउन करके या फिर आप यहाँ से देख सकते हैं कहीं पे भी आपको एक सेटिंग मिलेगी डुअल सिम मोबाइल नेटवर्क। अगर डुअल सिम मोबाइल नेटवर्क के नाम से नहीं मिल रही है तो मिल सकती है सिम कार्ड मोबाइल नेटवर्क के नाम से भी मिल सकती है, या फिर आपको मिल सकती है डुअल सिम नेटवर्क के नाम से भी मिल सकती है। इनमें से कोई भी जो है आपको ज़रूर एक सेटिंग मिलेगी, क्योंकि दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन में अगर कोई सिम कार्ड है तो उसकी सेटिंग ज़रूर होगी। तो यहाँ पे जैसे सिलेक्ट कर लेना है आपने, इस पे चले जाना है डुअल सिम मोबाइल नेटवर्क। यहाँ पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे सेटिंग खुल के आ जाती है। तो यहाँ पे आपका सिम कार्ड शो करेगा सिम वन सिम टू। आपने वो सिम यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है जिस सिम में आपका जो है नेट है। तो जैसे मैं सिम वन में चले जाता हूँ, यहाँ से सिम वन में जाने के बाद दोस्तों अब यहीं पे है मेन सेटिंग, जिससे कि आपका नेट चलेगा, तेज़ी से भी चलेगा, फोर जी स्पीड में चलेगा और आपका नेट चलना बंद भी नहीं हो पाएगा। उसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे आपको दिखाई देगा नीचे नेटवर्क सेटिंग में दोस्तों, यहाँ पे आपको दिखाई देगा परफेक्टेड नेटवर्क टाइप, आपने इसमें क्लिक करना और यहाँ से आपने देखना है कि आपका three G two G audio तो नहीं है, टू जी ओनली तो नहीं है। यहाँ से आपने सिलेक्ट जो करना है वो करना है four G three G two G. यानी कि दोस्तों जैसे कि फोर जी में नेटवर्क नहीं चल पा रहा है तो दोस्तों आपका थ्री जी में भी चल जाएगा। By the way three G में भी नहीं चल रहा है तो दोस्तों टू जी में तो ज़रूर चल जाएगा। अब आपने यहाँ से क्या करना है, यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपको मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम, तो आपने इस पर क्लिक करना है। मेन सेटिंग दोस्तों यही है एक्सेस पॉइंट नेम।
अब आपने इस पे पहले वाले पे क्लिक करना है और याद रहे दोस्तों यहाँ पे एक्सेस पॉइंट ने वहाँ पे यहाँ पे जो शो करेगा वो आपके सिम कार्ड का जो है नाम शो करेगा। जैसे कि दोस्तों मेरी सिम कार्ड है एयरटेल की, वैसे यहाँ पे वोडाफोन, आइडिया, बीएसएनएल जो भी आप सिम कार्ड यूज करते हैं वो यहाँ पे जो है नेम आ जाएगा। अब आपने क्या करना है, उस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद जैसे एयरटेल पे मैंने क्लिक कर दिया तो यहाँ से कोई सेटिंग डिफ़ॉल्ट होगी तो आपसे वो ठीक नहीं हो पाएगी, तो आप क्या करेंगे यहाँ से डिलीट कर देंगे। और ऊपर फिर से आपने इस वाले पे भी जाना है और यहाँ से भी दोस्तों आपने डिलीट एपीएन कर देना है। तो डिलीट एपीएन करने के बाद यहाँ से एक्सेस पॉइंट नेम में कोई भी सिम कार्ड का नाम जो है नाम यहाँ पे नहीं आ रहा है। अब आपने यहाँ से करना क्या है फ्रेंड, यहाँ पे आपको रिसेट दिखाई देगा नीचे से रिसेट, इस पर आपने करना है रीसेट एक्सेस पॉइंट। आप इस पर क्लिक करेंगे और ये थोड़ी देर रिसेट होने में टाइम लगाएगा। तो रिसेट होने के बाद दोस्तों डिफ़ॉल्ट एपीएन सेटिंग यहाँ पे आ जाएगी दोबारा से, देख सकते हैं आप आ चुकी है नाम और यहाँ पे एयरटेल एमएमएस भी नाम आ चुका है, सिम कार्ड का नाम आ चुका है। और अब क्या करना है दोस्तों, यहाँ से आपने बैक आ जाना है। अगर आपके एक्सेस पॉइंट में कोई भी डिफ़ॉल्ट हुआ होगा वो ठीक होके सही हो जाएगा क्योंकि आपने रिसेट कर दिया पहले वाला एक्सेस पॉइंट। अब यहाँ से आपने बैक आ जाना है। अब यहाँ से आपने कैरियर दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पे एयरटेल सिलेक्ट हुआ है नहीं हुआ है ये देखना। कैरियर पर आपने ये ध्यान देना है फ्रेंड कि आपका यहाँ पर नाम क्या है, जो कैरियर है वो यहाँ पे आपके सिम कार्ड का नाम है या फिर कोई और सिम कार्ड का या कोई और मोबाइल नेटवर्क का नाम तो नहीं है, ये यहाँ से आपने देख लेना है। और यही सब करने के बाद दोस्तों आप यहाँ से अपना नेट ऑन करके देखेंगे तो दोस्तों आपको ऊपर पे फोर जी दिखाई देगा और आपका नेट चलना भी स्टार्ट हो जाएगा। जैसे कि मैं आप यूट्यूब यहाँ पे चला के दिखा देता हूँ दोस्तों, वही पहले की स्पीड में चलेगा दोस्तों, फोर जी स्पीड में बिल्कुल। अब आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड, यहाँ से आप देख सकते हैं चलना स्टार्ट हो गया। और हाँ फ्रेंड, आपको ये भी बता दे सकता हूँ, कभी-कभी जो है वहीं से नेटवर्क की प्रॉब्लम होने की वजह से भी नेट नहीं चलता, तो एक बार आप कंफर्म कर लेना यहाँ से ये सेटिंग करने के बाद भी नेट नहीं चलता तो दोस्तों ये समझ लेना कि मोबाइल नेटवर्किंग की जो प्रॉब्लम है वो वहीं से हो रही है, ठीक है, यहाँ से कुछ नहीं हुआ है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना एंड कमेंट पे लिख देना अपने सिम कार्ड का नाम। दोस्तों कमेंट पे भी बता देना वीडियो कैसी लगी। और हाँ, अगर आपको कोई भी टॉपिक पे वीडियो बनवानी हो, आपको कोई आपके मोबाइल फ़ोन पे जो है डिफ़ॉल्ट हो गया तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करके बता सकते हैं दोस्तों, मैं उस टॉपिक पे वीडियो बना के आपको बारीकी से समझा दूंगा। तो दोस्तों तब तक के लिए अलविदा फ्रेंड, मिलते हैं अगले कोई न्यू टेक्निकल वीडियो लेके। Thank you so much.